हेलो my dear student, आज का क्लास आपके लिए बहुत ही खास है मेरे बच्चों, ठीक है। क्योंकि आज की क्लास उन सभी बच्चों के लिए है जिन्हें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री समझ में नहीं आती है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नामकरण उन्हें समझ में नहीं आते बच्चों, है ना। तो चाहे बच्चे वो टेंथ क्लास के हो, एलेवेंथ क्लास के हो, चाहे ट्वेल्थ क्लास के हो, सभी बच्चे इस वीडियो को देखकर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एकदम बल्ले बल्ले करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चों, बिल्कुल आज हम देखिए यहाँ पे हम केमिस्ट्री में IUPAC name का नामकरण सीखने वाले हैं और ऐसा नामकरण सीखेंगे, ऐसा ट्रिक सीखेंगे, ऐसी कहानी को सीखेंगे, ठीक है, जो एकदम बिल्कुल जब तक आप हैं तब तक याद रहेगा मेरे बच्चों, ठीक है। हमने सौ बच्चों को बताया तो आप दो सौ बच्चों को बताइए मेरे बच्चों। टेक केयर बाबू। चलिए देखिए बच्चों, यहाँ पे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का नामकरण आ, सीखना चाहते हैं हम, ठीक है। तो देखिए इसमें नामकरण सीखने के लिए चाहे बच्चे वो टेंथ के हो, चाहे बच्चे वो एलेवेंथ के हो, चाहे वो बच्चे ट्वेल्थ के हो, सही बच्चे आज की क्लास में हमारे साथ जुड़ सकते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बाबू। देखिए इसका नामकरण करने का रूल हम आपको समझाते हैं कि यही रूल होता है, ठीक है, यही रूल होता है। इस रूल के जरिए आप कितना हूँ कार्बनिक कंपाउंड कितना हूँ जटिल क्यों ना हो, क्यों ही लंबी श्रृंखला वाला क्यों ना हो, ठीक है, सभी को आप इस रूल के जरिए ये primary prefix, secondary prefix, word root और ये प्राइमरी सफिक्स और ये सेकेंडरी सफिक्स, ठीक है। तो जब तक इनको थोड़ा सा जानिएगा नहीं, थोड़ा सा धैर्य बना के रखना होगा। मैं थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा डिटेल सबको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे हमारा जो है ना, ये हमारा क्या है, ये प्राइमरी परफिक्स क्या है, ये सेकेंडरी परफिक्स क्या है, ये वर्ड रूट क्या है, ये प्राइमरी सफिक्स क्या है और ये सेकेंडरी सफिक्स क्या है मेरे बच्चों। बस पाँच मिनट दिल थाम कर रहिए, फिर एकदम ट्रिक से बल्ले बल्ले करेंगे। तो मेरी वीडियो को शेयर करोगे ना, मेरी वीडियो को शेयर करोगे ना? चलिए बहुत अच्छे बच्चों, वेरी गुड। तो चलिए आ, हम आते हैं कंसेप्टों पर और थोड़ी थोड़ी बातें सबको पहले जान लेते हैं, ठीक है। चलिए देखिए बच्चों, इस आ, जब हम कार्बनिक रसायन का नामकरण पढ़ना चाहते हैं तो थोड़ी थोड़ी जानकारी ले लेते हैं, फिर हम नामकरण को सीखेंगे, ठीक है। तब तक हमारे साथ बने रहिएगा, भागिएगा नहीं, भागिएगा नहीं ना, नहीं ना। चलिए बहुत अच्छे। देखिए यहाँ पे ये हमारा कार्बनिक रसायन जो होता है ये दो प्रकार का होता है। एक खुली श्रृंखला वाला यौगिक होता है जिसको हम एलिफैटिक बोलते हैं, दूसरा बंद श्रृंखला वाला यौगिक होता है जिसको हम चक्रीय यौगिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चक्रीय बोलते हैं, या इंग्लिश में इसको हम साइक्लिक कहते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। यहाँ पे हमारा ये खुली श्रृंखला वाले यौगिक जो होते हैं ये एल्केन होता है, ठीक है। आपको मालूम है एल्क मीन्स होता है कार्बन की संख्या और एन मीन्स, देखिए एल्केन जहाँ कार्बन कार्बन के बीच single bond, alkene carbon carbon के बीच double bond, alkyne carbon carbon के बीच त्रिपन बंधन, और एक क्रियाशील समूह वाले यौगिक होते हैं, जिसमें ये एसिड है, एल्डिहाइड है, कीटोन है, एमाइड है मेरे बच्चों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे चक्रीय होता है, ये दो प्रकार का होता है, एक साइक्लिक होता है, दूसरा एरोमेटिक होता है। देखिए ये तीन कार्बन वाला है, इस तरह का स्ट्रक्चर कहीं मिले तो ये बंद श्रृंखला वाला हमारा एलिसाइक्लिक यौगिक होता है, और कहीं भी इस तरह से ये बेंजीन रिंग होता है, ना। इस एरोमेटिक को क्या बोलते हैं, बेंजीन रिंग बोलते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। कहीं भी ऐसा मिले तो उसको हम एरोमेटिक बोलते हैं, ठीक है। कहानी क्लियर? कोई बच्चे यदि स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो फटाफट स्क्रीनशॉट ले सकते हैं मेरे बच्चों, ओके। चलिए अब आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों। देखिए यहाँ पर नामकरण के चार पार्ट है मेरे बच्चों, थोड़ी थोड़ी बातें सबके बारे में बताना चाहते हैं। जब तक इन ये चार पार्टों को नहीं सीखिएगा ना तब तक ट्रिक तो एक सेकंड में सीख जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहला क्या है ना, पहला भाग जो है ये परफिक्स, दूसरा भाग जो है ये वर्ड रूट, और तीसरा भाग जो है ये सफिक्स। ये परफिक्स का मतलब होता है उपसर्ग, जो शब्द के पहले लगकर अर्थ को बदल दे वही हमारा परफिक्स होता है, उपसर्ग होता है। ये सफिक्स क्या होता है, जो हमारा शब्द के अंत में लगे और वे अर्थ को बदल दे, सही बच्चे जानते हैं वह प्रत्यय होता है, ठीक है। चलिए ये हमारा दो प्रकार का होता है जी, परफिक्स जो होता है ये प्राइमरी होता है और ये सेकेंडरी होता है, यानी कि प्राइमरी यानी प्राथमिक और द्वितीयक भी होता है, है ना। और ये सफिक्स जो ये भी हमारा क्या होता है, ये हमारा प्राइमरी होता है, प्राइमरी है और इसको द्वितीयक बोलते हैं, ठीक है। द्वितीयक से अच्छा है इसको सेकेंडरी बोल दीजिए, है ना। द्वितीयक से अच्छा क्या है, इसको सेकेंडरी बोल देने का मेरे बच्चों। क्लियर है कि इसके तीन पार्ट हैं। पहला तो परफिक्स यानी कि उपसर्ग जो शब्द के शुरू में लगकर अर्थ को बदल दे। दूसरा वर्ड रूट जो मूल नाम को बताता है, है ना। ये वर्ड रूट जो है ना मूल नाम को बताता है मेरे बच्चों, है ना। मूल नाम इसी पे जाहिर होती है। और ठीक है, और तीसरा हमारा क्या है सफिक्स, ओ ये दो प्रकार का होता है, प्राइमरी और द्वितीयक होता है, ठीक है। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे। चलिए आते हैं बारी बारी से सभी के बारे में जानते हैं। देखिए प्राइमरी परफिक्स क्या होता है, यानी कि प्राथमिक उपसर्ग, है ना। ये प्राथमिक उपसर्ग क्या होता है मेरे बच्चों, ये प्राथमिक उपसर्ग होता क्या है जरा इसको समझेंगे, ठीक है। तो कहता है ना मेरे बच्चों कि यह क्या करता है कि यह है ना कार्बन के लंबी श्रृंखला में, कार्बन के लंबी श्रृंखला में, है ना, लंबी श्रृंखला में, लंबी श्रृंखला में ये क्या बताता है, तो ब्रांच को बताता है मेरे बच्चों। क्या बताता है, ब्रांच को बताता है मेरे प्यारे बच्चों। इस बात को याद रखेंगे, ब्रांच को बताता है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। कौन, ये प्राइमरी परफिक्स यानी प्राथमिक उपसर्ग जो है कार्बन के लंबी श्रृंखला में ब्रांच को बताता है, ठीक है। जैसे मान लिया जाए कार्बन का ये लंबा श्रृंखला है, ठीक है, और यहाँ पर ये इस ब्रांच को बताता है, और ये ब्रांच में जो है ये हमारा सब्स्टिट्यूएंट या लोकेंट कहलाता है। ये हमारा सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप इसको बोलते हैं, सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप इसको बोला जाता है, विस्थापित ग्रुप बोला जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर कार्बन कार्बन का लंबा चेन है और इसमें एक क्लोरीन है, तो ये हमारा क्या है ना, प्रतिस्थापित ग्रुप कहलाता है। कौन सा ग्रुप कहलाता है? तो ये प्रतिस्थापित ग्रुप कहलाता है या समूह कहलाता है मेरे बच्चों, ठीक है, ठीक है। यानी कहने का मतलब क्या हो गया कि प्राइमरी परफिक्स क्या बताता है, तो कार्बन के लंबी श्रृंखला में ये हमारा ब्रांच को बताता है कि किस कार्बन पर ये ब्रांच है और वो ब्रांच में उसका नाम क्या होगा। तो कुछ बातें हैं, जरा सीख लीजिए। यदि ब्रांच में हमारा क्लोरीन है, ब्रांच में हमारा फ्लोरीन है, ब्रांच में हमारा आयोडीन है, ब्रांच में हमारा ब्रोमीन है, ब्रांच में हमारा एन एच का टू है, तो देखिए इस क्लोरीन को बोलते हैं क्लोरो। इस क्लोरीन को क्या बोलते हैं, इसको क्लोरो के नाम से जानते हैं, इसको फ्लोरो के नाम से जानते हैं, ठीक है। आ, इसको हम आयोडो के नाम से जानते हैं, इसको हम आयोडो के नाम से जानते हैं, और इसको हम ब्रोमो के नाम से जानते हैं, ठीक है, और इसको हम एमिनो के नाम से जानते हैं। एमिनो लगाया जाता है, यानी ब्रांच के रूप में हो, है ना, ये सभी ब्रांच के रूप में हो तो इसके लिए ये लगाया जाता है मेरे बच्चों, ठीक है। तो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों। तो हम आगे बढ़ते हैं, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे बच्चों कि ब्रांच में, ब्रांच में यदि क्लोरीन होगा उसके लिए क्लोरो यूज करते हैं, ब्रांच में यदि फ्लोरीन होगा फ्लोरो यूज करेंगे, आयोडीन होगा आयोडो यूज करेंगे, ब्रोमीन होगा ब्रोमो यूज करेंगे, एन एच टू होगा इमिनो यूज करेंगे बच्चों। फटाफट जल्दी से स्क्रीनशॉट मार लेंगे, ठीक है, क्लियर है। पहले सबको डिटेल से बता दे, फिर चुटकियों में नहीं सिखा दूंगा एकदम नोमेनक्लेचर तो मेरे को कहने का मेरे बच्चों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा यहाँ पे है सेकेंडरी परफिक्स, ठीक है। तो ये क्या होता है ना, ये बंद श्रृंखला वाले, ये बंद श्रृंखला वाले यौगिक के लिए होता है, बंद श्रृंखला वाले यौगिक के लिए आता है, वाले यौगिक, ठीक है। अब बंद श्रृंखला वाला यौगिक कैसे होगा मेरे बच्चों, तो आपको इस प्रकार से होगा ना, ये बंद श्रृंखला वाला यौगिक है, ये बंद श्रृंखला वाले एलिसाइक्लिक हैं जी, ये बंद श्रृंखला वाले क्या है, एलिसाइक्लिक है। जब इस तरह का कंपाउंड होगा तो हम यहाँ सेकेंडरी परफिक्स का यूज करेंगे मेरे बच्चों, ठीक है। और सभी के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे, तो साइक्लो। सभी के लिए क्या यूज करेंगे, तो ये साइक्लो यूज करेंगे मेरे बच्चों। क्या यूज करेंगे, तो ये साइक्लो यूज करेंगे बाबू मेरे, ठीक है। क्लियर है कि सेकेंडरी परफिक्स कहाँ यूज करेंगे, तो ये बंद श्रृंखला वाले, ये कौन सा है, तो एलिसाइक्लिक यौगिक है जी। ये हमारा क्या है, एलिसाइक्लिक यौगिक है मेरे बच्चों। ये कौन सा यौगिक है, तो इसको एलिसाइक्लिक यौगिक बोलते हैं मेरे बच्चों, है ना। इसको क्या बोलते हैं, तो एलिसाइक्लिक, एलिसाइक्लिक, एलिसाइक्लिक कंपाउंड बोलते हैं मेरे बच्चों। इसको याद रखेंगे आप लोग, ठीक है, दो को सीख लिए ना कि प्राइमरी परफिक्स किसके लिए, जो ब्रांच में होगा ना उसके लिए प्राइमरी परफिक्स यानी प्राथमिक उपसर्ग का यूज किया जाता है। और द्वितीयक उपसर्ग का कब यूज करते हैं, जब इस तरह का कंपाउंड होता है। इसका मतलब बताए थे ना कि कार्बन कार्बन और ये कार्बन होता है मेरे बच्चों, ठीक है। चलिए, यदि कोई बच्चे स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे जी। ओके, चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। ये वर्ड रूट है बच्चों, ये मेन रूप को, ये हमारा क्या है ना वर्ड रूट है, इसको वर्ड रूट पढ़ते हैं, ठीक है। ये रूट वर्ड भी इसको कहीं कहीं इसको रूट वर्ड भी पढ़ा जाता है, ठीक है। देखिए ये क्या बताता है, जरा बात को समझेंगे, है ना। ये क्या बताता है मेरे बच्चों, तो ये हमारा क्या बताता है, ठीक है, ओके। ये हमारा क्या बताता है, तो ये हमारा कार्बन की संख्या को बताता है, ये कार्बन की संख्या को बताता है मेरे बच्चों, ठीक है। ये कार्बन की संख्या को बताता है मेरे बच्चों, कार्बन की संख्या को बताता है, इसको याद रखेंगे, कार्बन की संख्या को ये बताता है, ठीक है। चलिए अब जैसे यहाँ पे यदि एक कार्बन वाला हो, यानी कि कंपाउंड में सिर्फ एक कार्बन हो, ठीक है, उसके लिए हम मेथ यूज करते हैं और इंग्लिश में एम ई का टी एच मेथ यूज करते हैं। यदि दो कार्बन वाला हो, कार्बन कार्बन इस तरह से, ठीक है, दो कार्बन वाला हो, इसके लिए एथ यूज करते हैं, ठीक है। इसके लिए क्या यूज करते हैं, एथ यूज करते हैं। यदि हमारा तीन कार्बन वाला हो, एक दो और ये तीन, इसके लिए हम प्रोप यूज करते हैं जी। क्या यूज करते हैं, प्रोप यूज करते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। फटाफट नोट कर लेंगे। यदि चार कार्बन वाला हो, एक दो तीन और ये चार, इसके लिए ब्यूट यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, ब्यूट, है ना, इसके लिए ब्यूट यूज करते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। यदि हमारा क्या हो, यहाँ पे पांच कार्बन वाला हो, तो पांच कार्बन वाला के लिए पेंट यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है, पेंट यूज किया जाता है। छह कार्बन के लिए हेक्स यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है, हेक्स यूज किया जाता है, ठीक है। सात कार्बन के लिए हेप्ट यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है, हेप्ट यूज किया जाता है मेरे बच्चों, ठीक है। क्या यूज किया जाता है बाबू, तो हेप्ट यूज किया जाता है। आठ कार्बन वाले के लिए क्या यूज किया जाता है, तो ऑक्ट यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है, ऑक्ट, ठीक है। और ये नो कार्बन वाले के लिए नोन यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, नोन यूज करते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। और ये दस कार्बन के लिए क्या यूज करते हैं, तो डेक वर्ड का यूज करते हैं, डेक, डी सी का डेक यूज करते हैं, ठीक है। तो यहां पर ये कार्बन की संख्या को बताता है, इसको याद रखिएगा।
एक कार्बन वाला मेथ, दो कार्बन वाला एथ, तीन कार्बन वाला प्रोप, चार कार्बन वाला ब्यूट, पांच कार्बन वाला पेंट, छह कार्बन वाला हेक्स, सात कार्बन वाला हेप्ट, आठ कार्बन वाला ऑक्ट, नौ कार्बन वाला नो और दस कार्बन वाला डेक कहलाता है मेरे बच्चों, ठीक है। चलिए फटाफट स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे मेरे बच्चों, ठीक है। चलिए रूट वर्ड क्या करता है, कार्बन की संख्या को बताता है मेरे बच्चों, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ये प्राइमरी सफिक्स, ये हमारा प्राइमरी सफिक्स क्या बताता है मेरे बच्चों, प्राइमरी, इसको आप क्या बोल सकते हैं, प्रत्यय भी बोल सकते हैं, है ना, या सफिक्स ही चलता है ज़्यादा बेहतर है। ये क्या बताता है, कार्बन की प्रकृति को बताता है जी, ये कार्बन की प्रकृति को बताता है मेरे बच्चों, कार्बन की ये प्रकृति को बताता है, याद रखेंगे, प्रकृति को बताता है मेरे बच्चों। किसको बताता है, तो प्रकृति को बताता है। अब कहिएगा ना कि सर ये प्रकृति होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कार्बन कार्बन के बीच यदि सिंगल बॉन्ड हो, एकल बंधन हो, क्या कौन सा बंधन हो, एकल बंधन हो मेरे बच्चों, या सिंगल बंधन हो, सिंगल बॉन्ड हो, इसके लिए हम यहाँ पे प्रत्यय एन यूज करते हैं। यदि कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो, यानी कि द्वि बंधन हो, कौन सा बंधन हो, द्वि बंधन हो, इसके लिए हम इन यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, इन यूज करते हैं, ठीक है। यदि कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड हो, यानी कि त्रिबंधन हो, क्या हो, तो ये त्रिबंधन हो, तो इसके लिए हम क्या यूज करते हैं मेरे बच्चों, तो आइन यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, आइन। इसके लिए ए एन का ई यूज करते हैं, इसके लिए ई एन का ई यूज करते हैं, और इसके लिए वाई एन का ई यूज करते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। फटाफट नोट करने का, जल्दी से नोट करेंगे बच्चों। अब आखिरी पड़ाव पे आने वाले बच्चों एकदम दिल थाम के रहिएगा, सारे पॉइंट को समझिएगा, एकदम चुटकियों में एकदम गर्दा उड़ा दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं सेकेंडरी सफिक्स पर, यानी कि द्वितीयक प्रत्यय जिसको बोलते हैं, या फिर द्वितीयक इसको क्या बोला जाता है, द्वितीय सफिक्स बोला जाता है, ठीक है। तो सफिक्स का मतलब क्या बोले, जिस शब्द के अंत में लगकर अर्थ को बदल दे। ये किसको इंडिकेट करता है, तो यह क्या करता है मेरे बच्चों, ये क्रियाशील समूह को सूचित करता है। ये क्या करता है कि क्रियाशील समूह को सूचित करता है मेरे बच्चों। क्रियाशील समूह को क्या करता है, तो ये बताता है मेरे बच्चों, है ना। क्रियाशील समूह का मतलब क्या हो गया, फंक्शनल ग्रुप। कौन सा, तो ये फंक्शनल ग्रुप को बताता है मेरे प्यारे बच्चों, है ना। ये फंक्शनल ग्रुप को बताता है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। चलिए बात को जरा समझने का। फंक्शनल ग्रुप यदि हमारा ये एसिड है मेरे बच्चों, कौन सा ग्रुप है, ये एसिड है, तो इसके लिए प्रत्यय जो यूज करते हैं ये ओइक यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, ओइक यूज करते हैं। इंग्लिश में ओ आई का सी, ओइक यूज करते हैं, ठीक है। यदि यहाँ पे ये हमारा एल्डिहाइड है जी, ये हमारा क्या है मेरे बच्चों, ये हमारा एल्डिहाइड ग्रुप है बाबू, ये एल्डिहाइड ग्रुप है। इसके लिए हम अल यूज करते हैं, हिंदी में अल यूज करते हैं, इंग्लिश में ए का एल अल यूज करते हैं।
यदि हमारा यहाँ पर OH हो, ये हमारा एल्कोहल ग्रुप है मेरे बच्चों। कौन सा ग्रुप है? तो ये एल्कोहल ग्रुप है मेरे बाबू, ठीक है। तो इस एल्कोहल ग्रुप के लिए ऑल यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? ऑल यूज करते हैं, और इंग्लिश में OL का ऑल लिखते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। तो बहुत सारे इसका मतलब ये समझ में आ गया, ठीक है। एक बार थोड़ा सा रिपीट कर दे फटाफट, फिर हम रूल पर आएंगे और गर्दा गर्दा करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं मेरे बच्चों इस रूल पर, ठीक है। अब हम नामकरण करने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें प्राइमरी परफिक्स क्या बताया मेरे बच्चों, एक बार थोड़ा सा रिपीट कर ले। तो यह क्या बताया, ये हमारा प्रतिस्थापित ग्रुप को बताया। ये किसके बारे में बताता है? प्रतिस्थापित समूह के बारे में, ठीक है। और हमारा प्रतिस्थापित समूह क्या होता है? तो कार्बन कार्बन लंबी श्रृंखला होती है, ब्रांच को बताता है, ठीक है। ये किसको बताता है? ब्रांच को बताता है मेरे बच्चों, ठीक है। ये हमारा सेकेंडरी सफिक्स, ये हमारा क्या, ये सेकेंडरी सफिक्स किसको बताता है मेरे बच्चों? तो सेकेंडरी सफिक्स हमारा इस तरह के कंपाउंड को बताता है, ठीक है। इस तरह का कोई कंपाउंड हो उसके बारे में बताता है। ये रूट वर्ड किसके बारे में बताता है? तो ये कार्बन की संख्या हो, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन। एक के लिए मेथ यूज करते हैं, दो के लिए एथ यूज करते हैं, तीन के लिए यहाँ पे प्रोप यूज करते हैं, ठीक है। चलिए प्राइमरी सफिक्स किसके बारे में बताता है? कार्बन कार्बन के बीच सिग्नल बॉन्ड हो, कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड हो, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड हो, इसके लिए प्रत्यय एन लगाते हैं, इसके लिए प्रत्यय आइन लगाते हैं। एक सेकेंड रुकिएगा। इसके लिए प्रत्यय हम क्या लगाते हैं? इसके लिए प्रत्यय हम आइन लगाते हैं, और इसके लिए प्रत्यय हम इन लगाते हैं, ठीक है। और ये क्या बताता है? फंक्शनल ग्रुप को बताता है। जैसे हमने भी बताया था कि ये एसिड ग्रुप है, और इस एसिड ग्रुप के लिए क्या यूज करते हैं? प्रत्यय ओइक यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं मेरे बच्चों? तो ओइक ग्रुप का यूज करते हैं, ठीक है। अब यदि आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो लीजिए। अब नाम लिखाना सिखाते हैं, देखिए चुटकियों में सीखिएगा। ओके, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे मेरे बच्चों। क्लियर है? चलिए, कहानी तो क्लियर है, रूल तो एक ही है मेरे बाबू मोशाय, आप कहाँ गए? एक ही रूल पर सारा क्वेश्चन बनेगा। देखिए गर्दा उड़ा दीजिएगा, नहीं तो मेरा नाम बदल दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं मेरे बच्चों, अब हम क्वेश्चंस पर आते हैं। देखिए ये हमारा क्या है ना, ये कोई कार्बनिक हमारा कंपाउंड दिया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पर कोई ब्रांच नहीं है मेरे बच्चों, है ना। ये ब्रांच इस तरह से नहीं है, ये सिंपल है, इस तरह से कहीं ब्रांच नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ सिंपल है। तो पहले हम रूल को जरा समझेंगे कि रूल हमारा क्या कहता है। तो रूल हमारा क्या कहता है कि ये हमारा पहले प्राइमरी परफिक्स होता है, ठीक है, प्राइमरी परफिक्स होता है। फिर हमारा क्या होता है कि ये हमारा सेकेंडरी परफिक्स होता है, सेकेंडरी परफिक्स होता है, ठीक है। फिर क्या होता है, ये वर्ड रूट होता है, ये वर्ड रूट होता है। और फिर क्या होता है, तो ये हमारा प्राइमरी क्या होता है, ये प्राइमरी हमारा सफिक्स होता है, ठीक है। और फिर प्लस का आखिरी में क्या लगाते हैं, तो सेकेंडरी लगाते हैं मेरे बच्चों। क्या लगाते हैं, सेकेंडरी सफिक्स लगाते हैं। यही हमारा रूल होता है, हिंदी में लिखिए चाहे इंग्लिश में, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब देखिए यहाँ पे बात को जरा समझेंगे कि ये प्राइमरी परफिक्स नहीं लगेगा मेरे बच्चों। क्यों नहीं लगेगा इसमें, क्योंकि यहाँ पे कार्बन कार्बन की जो श्रृंखला है उसमें ब्रांच नहीं है, उसमें ब्रांच नहीं, इस तरह का कंपाउंड नहीं है, इसलिए प्राइमरी परफिक्स इसमें नहीं लगेगा, ठीक है। चलिए, है ना, यहाँ पे ये सेकेंडरी परफिक्स भी नहीं लगेगा जी, सेकेंडरी परफिक्स भी नहीं लगेगा मेरे बच्चों। क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि इसमें इस तरह का कंपाउंड नहीं है, ठीक है। ये वर्ड रूट लगेगा यहाँ पे, वर्ड रूट का मतलब कार्बन की संख्या। चलिए काउंट करते हैं, एक दो तीन और ये चार, है ना। तो ये क्या आ गया, चार कार्बन वाला आ गया मेरे बच्चों, चार कार्बन वाला यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो चार कार्बन वाला यहाँ पे आ गया, तो चार कार्बन वाला आ गया। चार कार्बन के लिए क्या लिखते हैं, ब्यूट लिखते हैं जी। क्या लिखते हैं, ब्यूट लिखते हैं, ठीक है। फिर प्लस करेंगे, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे प्राइमरी परफिक्स का यूज होगा, चूंकि यहाँ पर ये क्या बताता है, कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड है, यहाँ कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड है, इसके लिए यहाँ पे एन लगाएंगे, तो यहाँ पे प्लस का एन करेंगे मेरे बच्चों, और दोनों को जोड़ेंगे तो क्या लिखेंगे, ब्यूटेन लिखेंगे मेरे बच्चों। क्या लिखेंगे, ब्यूटेन लिखेंगे। और यदि इसको इंग्लिश में लिखते तो यहाँ पर ब्यूट, है ना, ब्यूट और प्लस का एन लगाते यहाँ पे, तो इंग्लिश में क्या लिखते, तो ये ब्यूटेन लिखते मेरे बच्चों। इंग्लिश में क्या लिखते, तो ये ब्यूटेन लिखते मेरे बच्चों, ठीक है। बात को जरा समझिएगा, हर बात को पकड़िएगा। अब चलिए देखिए यही क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, यही क्वेश्चन है जी। तो चलिए यहाँ पे साइड में लिख देते हैं, पहला हमारा क्या है, तो यहाँ पे प्राइमरी है, प्राइमरी परफिक्स है, ठीक है। फिर किसके बारे में खोजते हैं, ये सेकेंडरी परफिक्स के बारे में खोजते हैं, सेकेंडरी परफिक्स को देखते हैं जी, चलिए ठीक है। फिर उसके बाद में किसको देखते हैं, तो वर्ड रूट को देखते हैं, चलिए ठीक है। फिर अगले कंसेप्ट में किसको देखते हैं जी, तो ये हम प्राइमरी परफिक्स को देखते हैं, सॉरी प्राइमरी हम सफिक्स को देखते हैं, ठीक है। फिर किसको देखते हैं, तो सेकेंडरी सफिक्स को देखते हैं मेरे बच्चों, सेकेंडरी सफिक्स को देखते हैं, ठीक है। देखिए इसमें हमारा सेकेंडरी सफिक्स का यूज नहीं किया मेरे बच्चों। क्यों यूज किया नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे हमारा कोई फंक्शनल ग्रुप इस तरह का कोई ग्रुप नहीं है, ये फंक्शनल ग्रुप नहीं था, इसलिए इस क्वेश्चन में हमने सेकेंडरी को यूज नहीं किया, ठीक है। चलिए इसमें देखते हैं, देखिए मेरे बच्चों, ठीक है, इसमें कोई ब्रांच है, इसमें कोई कार्बन कार्बन का ब्रांच है जी, इसमें कार्बन कार्बन का ब्रांच है बच्चों? नहीं है। ये प्राइमरी परफिक्स यूज नहीं होगा, सेकेंडरी परफिक्स यूज नहीं होगा क्योंकि इस तरह का कोई कंपाउंड नहीं है, ये वर्ड रूट यूज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर काउंटिंग करने का तरीका होता है कि यदि सिंगल बॉन्ड है तो, तो ठीक है, यदि डबल बॉन्ड है तो जिधर से नज़दीक पड़ेगा उधर से करेंगे, एक दो तीन और ये चार, है ना। तो चार कार्बन के लिए यहाँ पे जरा देखिए, है ना, चार कार्बन के लिए यहाँ पर क्या यूज करते हैं मेरे बच्चों, ठीक है, तो चार कार्बन के लिए सीधे यूज करते हैं, यदि इंग्लिश में लिखते हैं तो ब्यूट, ठीक है, और प्लस। देखिए यहाँ पे ये हमारा प्राइमरी सफिक्स यूज होगा क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच में यहाँ पर डबल बॉन्ड है और डबल बॉन्ड के लिए हम इन यूज करते हैं या फिर ई एन का ई यूज करते हैं। लेकिन जब डबल बॉन्ड होगा ना तो पोजीशन देना पड़ेगा, ये पहले कार्बन पर ही डबल बंधन है तो एक का यहाँ पर इन देंगे, ठीक है। और फिर यहाँ पे मेरे बच्चों जरा ध्यान दीजिएगा, ये सेकेंडरी सफिक्स का यूज नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है, इस तरह का कोई ग्रुप नहीं है, तो सीधे सिर्फ किसका यूज हो रहा है इसमें, तो वर्ड रूट का यूज हो रहा है और प्राइमरी सफिक्स का यूज हो रहा है। चाहिएगा तो इसका पूरा नाम लिख सकते हैं यहाँ पे, या हिंदी में लिखिएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा ब्यूट और प्लस का वन इन लिख सकते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बताएंगे आसानी से, आराम आराम से बताएंगे, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे बच्चों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए पहले एक समझा देते हैं उसके बाद बताएंगे मेरे बच्चों, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले किसको चेक करना होता है मेरे बच्चों, तो यहाँ पे चेक करना होता है कि हमारा प्राइमरी परफिक्स है ना, पहले इसको लिख लीजिए प्राइमरी परफिक्स, दूसरा हमारा क्या, तो सेकेंडरी परफिक्स, दूसरा क्या यूज करते हैं यहाँ पे, सेकेंडरी परफिक्स यूज करते हैं, ठीक है। चलिए और तीसरा हम क्या यूज करते हैं, तो वर्ड रूट, है ना, वर्ड रूट या रूट वर्ड यूज करते हैं, वर्ड रूट या रूट वर्ड यूज करते हैं। चलिए, है ना। चौथा क्या, तो यहाँ पे प्राइमरी हम देखते हैं यहाँ पे कि हमारा प्राइमरी सफिक्स है कि नहीं, प्राइमरी सफिक्स का यूज करते हैं। फिर पांचवा में हम सेकेंडरी पर सेकेंडरी का यूज करते हैं मेरे बच्चों, सेकेंडरी सफिक्स का यूज करते हैं, ठीक है। चलिए चेक कर लेते हैं कि कौन कौन कहाँ लगेगा और नहीं लगेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर जरा ध्यान को देखिएगा मेरे बच्चों, है ना। यहाँ पे हमारा क्या है ना, ये कार्बन की जो श्रृंखला है, कार्बन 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 और ये कार्बन तीन एक चार, है ना, और ये ट्रिपल बॉन्ड। क्या इसमें कोई ब्रांच है, इस तरह का कंपाउंड है, ब्रांच है कहीं? नहीं है। तो जब ब्रांच नहीं है इसमें तो ये प्राइमरी परफिक्स यूज नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए सेकेंडरी परफिक्स की यूज बात करें तो यहाँ हमारा क्या, इसमें इस तरह का कोई कंपाउंड है, इसमें इस तरह का कोई कंपाउंड है जी? नहीं है, तो ये यूज नहीं होगा, यानी यहाँ पे सेकेंडरी परफिक्स यूज नहीं होगा, ठीक है। वर्ड रूट यूज होगा, चूंकि ये कार्बन की संख्या को बताता है तो ट्रिपल बॉन्ड जिधर से होगा काउंटिंग वहीं से करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार का पाँच, पाँच के लिए क्या यूज करते हैं, पेंट, है ना, ओके। चलिए और प्लस, अब देखिए यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बंधन है जी, प्राइमरी सफिक्स का यूज होगा इसमें, है ना, क्योंकि यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, इसके लिए या तो हिंदी में आइन लिखते हैं और इंग्लिश में वाई एन का ई लिखते हैं मेरे बच्चों, लेकिन आपको पोजीशन दिखाना होगा तो यहाँ पे वन का यहाँ पे आइन कर देते हैं, ये पूरा लिखेंगे तो ये हो जाएगा पेंटाइन, पेंटाइन, पेंटाइन का वन लिखेंगे मेरे बच्चों। यदि इसको हिंदी में लिखेंगे तो लिखेंगे पेंट प्लस का वन और यहाँ पे आइन, ठीक है, और यहाँ पे क्या लिखेंगे, पेंटाइन, पेंटाइन वन लिखेंगे मेरे बच्चों। क्या लिखेंगे, पेंटाइन वन लिखेंगे मेरे बाबू, ठीक है। और देखिए यहाँ पे सेकेंडरी परफिक्स का यूज नहीं होगा मेरे बच्चों, यहाँ पे इस सेकेंडरी सफिक्स का यूज क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर इस तरह का कोई ग्रुप नहीं है, इस तरह का कोई ग्रुप नहीं है मेरे बच्चों, इस तरह का कोई ग्रुप नहीं है, ठीक है, इसलिए हमारा ये सेकेंडरी सफिक्स का यूज इसमें नहीं होगा, सिर्फ वर्ड रूट और ये प्राइमरी सफिक्स का यूज होगा मेरे बच्चों, ठीक है, ओके। कोई बच्चे स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे। अब हम आते हैं दूसरे तरह के क्वेश्चन पर, ठीक है। सीख गए ना जी? अरे सीख गए ना बबुआ, अब देखिए मजा मजा करेंगे मेरे बच्चों, टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। अब देखिए यहाँ पे बात को जरा समझिएगा, ठीक है। यहाँ पर ये हमारा जो है ना, यहाँ पर ये मेरे बच्चों बड़ा ही बेहतरीन है, ये हमारा कोई कंपाउंड दिया हुआ है, ठीक है। चलिए बात को समझते हैं। पहला हमारा कौन सा कंसेप्ट इसमें उठाएंगे, पहला उठाएंगे हम यहाँ पे प्राइमरी, है ना, प्राइमरी परफिक्स की बात करते हैं, प्राइमरी परफिक्स की बात करते हैं। दूसरा हम किसकी बात करते हैं, तो सेकेंडरी परफिक्स की बात करते हैं मेरे बच्चों, सेकेंडरी परफिक्स की बात करते हैं। चलिए कर ले, पहले सबको एक बार लिख लेते हैं। फिर तीसरा में हम वर्ड रूट का नाम लेते हैं, वर्ड रूट या रूट वर्ड का नाम लेते हैं। चौथा यहाँ पे हम प्राइमरी सफिक्स, है ना, यहाँ पे प्राइमरी सफिक्स की बात करते हैं, प्राइमरी सफिक्स की बात करते हैं। और पांचवा यहाँ पे सेकेंडरी, है ना, यहाँ पे सेकेंडरी हम सफिक्स की बात करते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं कि कौन-कौन प्रेजेंट है और कौन-कौन है नहीं, कौन-कौन प्रेजेंट है कौन-कौन है नहीं, ठीक है। रूल आपको एक बार लिख दे यहाँ पे, है ना। रूल क्या है मेरे बच्चों, तो रूल आपका यहाँ पे है कहता है कि प्राइमरी, यानी वहां तक नहीं समझिए, ये ऑर्डर में है, सबके बीच में प्लस है, प्लस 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 और ये प्लस, ठीक है। ये रूल इसी प्रकार से लिखते हैं। सबसे पहले इसमें जज करते हैं कि प्राइमरी परफिक्स है कि नहीं। देखिए तो यहाँ पर देखिए कार्बन कार्बन कार्बन, यानी कि तीन दो पांच कार्बन है, तीन चार और पांच। देखिए पहले पर ये ब्रांच है मेरे बच्चों, पहले पे ब्रांच है, ये पहले पे क्या आ गया, ब्रांच आ गया मेरे प्यारे बच्चों। इसका मतलब यहाँ पे प्राइमरी परफिक्स का यूज होगा मेरे बच्चों, है ना। यहाँ पे प्राइमरी परफिक्स का यूज होगा। तो हम आपको बताए थे कि यदि ब्रांच में क्लोरीन है, इसके लिए क्या यूज करते हैं, तो क्लोरो हिंदी में लिखते हैं और इंग्लिश में सी एच एल ओ का आर ओ लिखते हैं, क्लोरो लिखते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। तो सबसे पहले किसका नाम आएगा, तो ये प्राइमरी परफिक्स का नाम आएगा मेरे बच्चों, ठीक है। तो देखिए पोजीशन देना होगा, पहले यहाँ पे पोजीशन दे दीजिए, काउंट कर लीजिए पहले, ठीक है। तो यहाँ पर एक दो तीन चार और पाँच, यानी कि ब्रांच जिस सिरे से नज़दीक हो पहले काउंटिंग उधर से ही करेंगे मेरे बच्चों, ठीक है। तो इधर से नज़दीक है तो देखिए ब्रांच दूसरे कार्बन पर है मेरे बच्चों। तो यहाँ पर यदि पहले इंग्लिश में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, यहाँ पे टू लिखेंगे, यहाँ पे क्लोरो लिखेंगे, टू क्लोरो लिखेंगे मेरे बच्चों, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर ये सेकेंडरी परफिक्स का यूज नहीं होगा मेरे बच्चों, यहाँ पर हमारा इसका यूज नहीं होगा। क्यों यूज नहीं होगा, क्योंकि हमारा इस तरह का कोई कंपाउंड नहीं है, ये बंद श्रृंखला वाला यौगिक नहीं है, तो इसकी बात छोड़ दिए। लेकिन तीसरा हमारा वर्ड रूट यूज होगा, इसमें कार्बन की संख्या को काउंट करते हैं। देखिए पांच कार्बन है जी, इसमें एक दो तीन चार, ये पांच कार्बन है, एक दो तीन चार और पांच कार्बन है। तो पांच कार्बन के लिए क्या लिखते हैं, पांच कार्बन के लिए हम इंग्लिश में पेंट लिखते हैं और हिंदी में ही पेंट लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये पेंट हो जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है। पांच कार्बन वाला क्या हो गया, पेंट हो गया। अब देखिए बात को जरा समझिएगा, है ना। यहाँ पे अब बारी आती है प्राइमरी सफिक्स की। तो प्राइमरी सफिक्स किसके लिए आता है, तो कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड हो तो एन लिखते हैं, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड हो तो यहाँ पर इन लिखते हैं। यदि कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड हो तो इसके लिए वाई एन की आइन, यानी कि हिंदी में आइन लिखते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में कौन सा बंधन है जी, तो एकल बंधन है, इसके लिए हिंदी में एन और इंग्लिश में ए एन का ई लगाते हैं, ठीक है। तो पेंट, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस का यहाँ पर एन लिखेंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर आगे मेरे बच्चों कि सेकेंडरी सफिक्स का यूज होगा कि नहीं, नहीं होगा। क्यों नहीं होगा कि यहाँ पर कोई फंक्शनल ग्रुप इस तरह से नहीं है, यहाँ पर कोई फंक्शनल ग्रुप इस तरह से नहीं है, ठीक है, इसलिए इसका यूज नहीं होगा। यानी सिंपल दो ही तीन का यूज हो रहा है इसमें, प्राइमरी का यूज हो रहा है, वर्ड रूट का यूज हो रहा है और प्राइमरी सफिक्स का यूज हो रहा है मेरे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा नाम लिखेंगे, अब तो लिख दीजिएगा, ये हो जाएगा टू, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक सेकेंड रुकिएगा, ठीक है, यहाँ इंग्लिश में लिखिएगा तो टू, यहाँ पे क्लोरो, ठीक है, और इसको पेंटेन लिखेंगे, पेंटेन लिखेंगे, और इसको हिंदी में लिखते तो क्या लिखते, टू यहाँ पे क्लोरो, क्या लिखते, टू यहाँ पे क्लोरो, ठीक है, और यहाँ पे क्या लिखते इसको, पेंटेन लिखते हैं मेरे बच्चों, क्या लिखते, पेंटेन लिखते हैं बाबू मेरे, ठीक है। तो फटाफट जल्दी से नोट कीजिए, जल्दी से नोट करेंगे मेरे बच्चों, ओके, फटाफट नोट करेंगे बाबू जरा, क्लियर है। चलिए धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और हर एक पॉइंट को डील करते जाएंगे मेरे बच्चों। That's great बाबू, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों। देखिए ये अब ऐसा है, धीरे धीरे हर संख्या को बता रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, ठीक है, जरा बात को जरा समझिएगा, ठीक है। इसमें देखिए है ना, क्या है मेरे बच्चों, इसमें ब्रांच नहीं है जी। अब डायरेक्ट देखिए इसमें जो है ये कार्बन कार्बन वाला जो है इसमें कहीं इस तरह का ब्रांच नहीं है, है ना। तो जब ब्रांच नहीं है तो यहाँ पे हम प्राइमरी परफिक्स का यूज नहीं करेंगे, प्राइमरी परफिक्स का यूज नहीं करेंगे मेरे बच्चों, यहाँ पे प्राइमरी परफिक्स का यूज नहीं होगा। दूसरा हमारा क्या था, सेकेंडरी परफिक्स, दूसरा हमारा क्या था, सेकेंडरी परफिक्स। तो यहाँ पर भी हम इसका यूज नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि इस तरह का ये कोई हमारा बंद श्रृंखला वाला यौगिक नहीं है। तीसरा हमारा क्या था मेरे बच्चों, तो ये वर्ड रूट था, ये वर्ड रूट था, ये रूट वर्ड इसको कहते हैं, इसका यूज करेंगे यहाँ पर मेरे बच्चों। क्यों, क्योंकि ये कार्बन की संख्या बताता है, तो फंक्शनल ग्रुप जिस सिरे से है ना, काउंटिंग उधर से करेंगे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, है ना। तो छः कार्बन वाला क्या कहलाता है मेरे बच्चों, यहाँ पर कार्बन की संख्या कितनी है, छः। छः के लिए हिंदी में हेक्स लिखते हैं और इंग्लिश में एच ई का एक्स लिखते हैं, हेक्स लिखते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। तो इसके नामकरण करने के लिए क्या लिखेंगे, यहाँ पे हिंदी में लिखेंगे तो हेक्स, ठीक है, और इंग्लिश में लिखेंगे तो ये हेक्स, दोनों साथ साथ लेके चलते हैं, ठीक है। उसके बाद में ये चौथा में क्या आता है, ये प्राइमरी हमारा सफिक्स आता है। क्या आता है, प्राइमरी सफिक्स आता है मेरे बच्चों, जो क्या कहता है कि कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड हो, कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो और कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बंधन हो मेरे बच्चों। तो यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में कैसा बंधन है, तो सिंगल बंधन है। इसके लिए हिंदी में यूज, इंग्लिश में यूज करेंगे एन और हिंदी में यूज करेंगे इस तरह से एन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, प्लस का एन, ठीक है, और यहाँ प्लस का ए एन ई लिखेंगे, लिख दिए, ठीक है। अब चलिए लास्टली इसमें यूज करते हैं हम क्या, सेकेंडरी सफिक्स। क्या यूज करते हैं, सेकेंडरी सफिक्स का यूज करते हैं मेरे बच्चों। ये सेकेंडरी सफिक्स क्या बताता है, देखिए इस तरह का ग्रुप होगा, सी डबल ओ का एच, सी एच का ओ, ठीक है, या फिर यहाँ पे इस तरह का सीओ का NH2, ये फंक्शनल ग्रुप, तो बताइए कि इसमें से कौन सा है मेरे बच्चों। तो देखिए क्लियर हो गया, मिल गया है ना, ये हमारा एसिड ग्रुप है मेरे बच्चों। कौन सा ग्रुप है, तो एसिड ग्रुप है। इसका मतलब इसका यहाँ पे यूज होगा बाबू, इस सेकेंडरी सफिक्स का यूज होगा। चूंकि देखिए ये कौन सा ग्रुप है मेरे बच्चों, तो ये हमारा एसिड ग्रुप को बताता है। और एसिड ग्रुप के लिए हम हिंदी में ओइक लिखते हैं प्रत्यय, और इंग्लिश में ओ आई का सी लिखते हैं, ओ आई का सी लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, हिंदी में लिखेंगे तो ओइक लिखेंगे, ठीक है, और इंग्लिश में लिखेंगे तो यहाँ पर ओ आई का सी लिखेंगे। यदि एसिड है ये तो आप एसिड लिख भी सकते हो, नहीं भी लिख सकते हो। तो यहाँ पर देखिए इसका नाम पूरा क्या हो जाएगा, हेक्स जोड़ एन तो हेक्सेन, और जोड़ ओइक तो ये हो जाएगा हेक्सेनोइक। क्या हो जाएगा, हेक्सेनोइक हो जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है। और यहाँ से लिखेंगे तो ये हो जाएगा हेक्स, है ना, यहाँ पे हेक्से, हेक्से क्या हो जाएगा, ई हट जाएगा, हेक्सेनोइक हो जाएगा मेरे बच्चों। यदि आप एसिड लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, अच्छा लगता है, ठीक है। चलिए फटाफट जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे मेरे बच्चों, फटाफट जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे जी। ओके क्लियर है, क्लियर है बाबू मेरे, फटाफट जल्दी से नोट करेंगे बाबू जरा, ओके ना। मजा आवत बड़ा ना हो बाबू, बहुत मजा आएगा मेरे बच्चों। यदि आप इस रूल को समझिएगा ना तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एकदम नामकरण लिखने एकदम चुटकी लगेगा, नहीं चटनी लगेगा, ठीक है। चलिए जल्दी से नोट करेंगे, फटाफट नोट करेंगे मेरे बच्चों। क्लियर है कहानी यहाँ तक की? चलिए बहुत अच्छे बच्चों, वेरी बहुत दैट्स ग्रेट बाबू। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे इस तरह का कंपाउंड लेते हैं मेरे बच्चों, ठीक है, बिल्कुल अलग अलग तरह का कंपाउंड ले रहे हैं। देखिए यहाँ भी तो पहले यदि काउंट करना है तो काउंट कर सकते हैं। यहाँ पर एक हो जाएगा, दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, पाँच, है ना। ये फंक्शनल ग्रुप है मेरे बच्चों, ठीक है। तो पहला इसमें कोई ब्रांच नहीं है जी, कार्बन इसमें छह कार्बन है मेरे बच्चों, इसमें क्या है, छह कार्बन है, लेकिन कहीं इस तरह का ब्रांच नहीं है, इसलिए हमारा क्या होगा कि पहला प्राइमरी परफिक्स का यूज नहीं होगा, हमारा प्राइमरी परफिक्स का यूज नहीं होगा जी, प्राइमरी परफिक्स का यूज नहीं होगा मेरे बच्चों, है ना। दूसरा यहाँ पे सेकेंडरी परफिक्स का भी यूज नहीं होगा, सेकेंडरी परफिक्स का भी यूज यहाँ पे नहीं होगा, क्योंकि इस तरह का कोई कंपाउंड नहीं है, ठीक है। तीसरा हमारा क्या है, रूट वर्ड। तीसरा हमारा क्या होता है, रूट वर्ड, यानी कि कई कार्बन है, पांच कार्बन है जी। पांच के लिए क्या लिखते हैं, इंग्लिश में पेंट लिखते हैं और हिंदी में पेंट लिखते हैं, ठीक है। चलिए चौथा हमारा यहाँ पर क्या है कि यहाँ पे प्राइमरी किसका यूज करते हैं, प्राइमरी यहाँ पे यूज करते हैं सफिक्स का, ठीक है। और ये कब यूज करते हैं, बार बार बता रहे हैं, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड हो, कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो, कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड हो, इसके लिए लगाते हैं हिंदी में एन और इंग्लिश में ए एन का ई, है ना। तो देख लेते हैं इनमें से कौन है, तो ये कार्बन कार्बन के जो सिंगल बॉन्ड है, चलिए इसका यूज होगा, ठीक है।
इसका यूज होगा मेरे बच्चों। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यदि इंग्लिश में लिखते तो क्या लिखते, पेंट लिखते और प्लस का यहाँ पर एन लिखते, और हिंदी में लिखते तो क्या लिखते, पेंट लिखते, प्लस का यहाँ पर एन लिखते, ठीक है, फिर प्लस कर दीजिए। देखिए ये हमारा कीटोन ग्रुप है मेरे बच्चों, ये कौन सा ग्रुप है, कीटोन ग्रुप बोलते हैं इसको। और कीटोन के लिए प्रत्यय जो है ओन लगाया जाता है, क्या लगाया जाता है, ओन लगाया जाता है मेरे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे पोजीशन देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, यहाँ पे थ्री का ओन लगाएंगे, सॉरी थ्री का यहाँ पे ओ एन के ऑन लगाएंगे, और हिंदी में लिखते तो थ्री का ओन लगाते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखते, यदि आप इंग्लिश में लिखते इसको तो यहाँ पर लिखते क्या, पेंटेन, है ना, पेंटेन का थ्री ओन लिखते, ठीक है। या फिर यहाँ पर हिंदी में लिखते तो यहाँ पर पेंटेन, है ना, यहाँ पे थ्री का ओन लिखते हैं मेरे बच्चों। इस प्रकार से लिखते हैं। नंबरिंग आप बाद में भी दे सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो फटाफट जल्दी से यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लेंगे, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे मेरे बच्चों। क्लियर है, ठीक है। चलिए अब इतना तो हम सीख गए ना जी कि प्राइमरी परफिक्स किसके लिए, ब्रांच में रहेगा तब न लगेगा सर। सेकेंडरी सफिक्स किसके लिए, तो जब साइक्लिक कंपाउंड रहेगा ना सर, त्रिभुजाकार रहेगा, चतुर्भुजाकार रहेगा, पंचभुजाकार रहेगा, तब लगाएंगे। ऐसे नहीं रहेगा तो लगेबे नहीं करेंगे, उसकी बातें नहीं करेंगे, ठीक है। और तीसरा ये रूट वर्ड, ये कार्बन की संख्या को बताता है, ये याद रखिएगा। चौथा हमारा ये प्राइमरी परफिक्स, और ये हमारा पांचवा इसमें क्या यूज हो गया जी, सेकेंडरी सफिक्स। पांचवा इसमें क्या यूज हो गया था मेरे बच्चों, सेकेंडरी सफिक्स यूज हुआ था। क्यों? क्योंकि इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप आ रहा था, कीटोन आ रहा था, उसके लिए हम प्रत्यय क्या लगाते हैं, ओन लगाते हैं मेरे बच्चों। क्लियर है? That's great बाबू। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा अलग तरह का कंपाउंड है, जरा थोड़ा थोड़ा देख ले सबको, ठीक है, क्योंकि पूरा नोमेनक्लेचर सीखना है तो फिर गर्दा तोड़ाना है। चलिए यहाँ पे देखिए हमारा, यहाँ पर देखिए ब्रांच वाला है जी, यहाँ पे ब्रांच वाला है मेरे बच्चों, ठीक है। तो ब्रांच वाला है ना बाबू, पहला क्या है यहाँ पे ब्रांच है मेरे बच्चों। जब ब्रांच है तो प्राइमरी परफिक्स यूज होगा, प्राइमरी परफिक्स यूज होगा। और प्राइमरी परफिक्स जब यूज होगा तो जरा देखिए, है ना, पहले हम यहाँ पे काउंट कर ले, एक दो और यहाँ पे तीन, ठीक है। यहाँ पर दो दो ब्रांच है जी, एक ब्रांच नहीं दो दो ब्रांच है। कितना ब्रांच है, दो ब्रांच है, दो ब्रांच है, तो यहाँ पे डाई लगाएंगे, हिंदी में डाई लिखेंगे, इंग्लिश में डाई ऐसे लिखेंगे। और देखिए यहाँ पे ब्रांच में क्या है, सिर्फ कार्बन है, तो यहाँ पर देखिए ये मेथ से बन गया है, इसको मेथाइल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, मेथाइल बोलेंगे मेरे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे पहले प्राइमरी परफिक्स का नाम आएगा, तो यहाँ पर दो ब्रांच है, इसलिए यहाँ पर हिंदी में लिखेंगे तो डाई, और चूंकि एक कार्बन वाला ब्रांच है तो यहाँ पर पोजीशन भी दर्शा दीजिएगा टू टू, चूंकि ये दूसरे पर है ना, तो यहाँ पे टू टू, ये डाई क्या हो जाएगा, ये मेथाइल हो जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है। और आगे क्या हो जाएगा, अब इसमें क्या यूज करेंगे, तो इसमें दूसरा हम क्या यूज करने वाले हैं, तो इसमें यूज करेंगे मेरे बच्चों सेकेंडरी सफिक्स तो है नहीं, यूज नहीं करेंगे ना, जो ये रिंग वाला नहीं है, ये हमारा क्लोज कंपाउंड नहीं है, है ना, ये ऐसा नहीं है, ये ऐसा नहीं है, सेकेंडरी यूज नहीं करेंगे। तीसरा क्या है यहाँ पे, चलिए तीसरा तो यूज कर लेंगे। यहाँ पे तीन कार्बन है जी, तीन कार्बन के लिए क्या लिखते हैं, प्रोप लिखते हैं जी, क्या लिखते हैं, प्रोप। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, प्रोप लिखेंगे जी, क्या लिखेंगे, प्रोप, ठीक है। फिर आगे हम क्या करते हैं, कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, इसके लिए एन लगाते हैं। तो चलिए यहाँ पर क्या लगा देंगे, एन लगा देंगे मेरे बच्चों, ठीक है। और कुछ इसमें नहीं है। इसमें पांचवा क्या है, सेकेंडरी सफिक्स, इस तरह का कोई ग्रुप नहीं है, इस तरह का कोई ग्रुप नहीं है, इसलिए सेकेंडरी सफिक्स का यूज नहीं करेंगे। और नाम ये हो जाएगा मेरे बच्चों, इसका नामकरण लिख देंगे यहाँ पे टू टू, और ये हो जाएगा हमारा क्या, डाई मेथाइल, यहाँ पे क्या हो जाएगा, डाई मेथाइल हो जाएगा, है ना। और ये हमारा प्रोपेन हो जाएगा जी, प्रोपेन हो जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है। तो फटाफट आप लोग नोट कर लेंगे, जरा जल्दी से नोट कर लीजिए, फटाफट नोट कर लीजिए मेरे बच्चों। ओके क्लियर है, चलिए that's great बाबू, आगे बढ़ते बच्चा। हमारे वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा बच्चा, एकदम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का नोमेनक्लेचर बहुत एकदम गर्दा लगेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके देखो बच्चा, इस तरह का भी क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। तो टेंथ वाले बच्चे यहाँ के पीछे देखेंगे और इलेवेंथ वाले बच्चे, ट्वेल्थ बच्चे वाले बच्चे अब आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन इसके पहले अभी तक जो है ना, ये टेंथ वाले बच्चे वहां पर पढ़ के अपना नोमेनक्लेचर को ठीक कर सकते थे, ठीक है। यहां पर देखिए क्या है, सबसे पहले एक लंबा चेन चुनिए, ठीक है, जिधर से ब्रांच नजदीक है इधर से चुनेंगे एक दो तीन चार पाँच, इधर से एक दो तीन चार, काउंटिंग इधर से कीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ठीक है। पहला हमारा क्या है, देखिए ब्रांच में एक दो कार्बन वाला भी, एक कार्बन वाला भी। जब ब्रांच मिल गया यहाँ पे तो देखिए दो कार्बन वाले ब्रांच के लिए हम यूज करते हैं एथाइल, ठीक है, एक कार्बन वाले ब्रांच के लिए यूज करते हैं मेथाइल, ठीक है। तो यहां पर क्या है, इथाइल इस प्रकार से लिखते हैं और यहां पे मेथाइल हम इस प्रकार से लिखते हैं मेरे बच्चों।
ठीक है। अब इसका भी नामकरण में क्या है ना, अल्फाबेटिकल ऑर्डर चलता है जी, चूंकि यहाँ पर पहले ई आता है तब बाद में एम आता है, तो जब यहाँ प्राइमरी परफिक्स यूज करेंगे, क्या यूज करेंगे इसके लिए, तो प्राइमरी परफिक्स यूज करेंगे मेरे बच्चों, है ना, प्राइमरी यहाँ पे परफिक्स यूज करेंगे बाबू, है ना, तो प्राइमरी परफिक्स यूज करेंगे। तो यहाँ पर देखो इसका नामकरण हम किस प्रकार से करेंगे, तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा, ये हमारा तीन पर इथाइल है, तीन पर हमारा क्या इथाइल है, ठीक है। फिर हमारा क्या हो जाएगा, चार पे मिथाइल है, चार पे ये मिथाइल है मेरे बच्चों, ठीक है। फिर दूसरा में क्या, सेकेंडरी परफिक्स का यूज नहीं ना करेंगे जी, क्योंकि इसमें हमारा साइक्लिक कंपाउंड नहीं है, तो काहे माथा खराब करें। अब यहाँ पे वर्ड रूट है ना, या रूट वर्ड, यहाँ पे रूट वर्ड या वर्ड रूट की बात करते हैं, यहाँ पे ये यूज कर सकते हैं। इसमें कार्बन की कितनी संख्या है, सात, सात के लिए क्या यूज करते हैं, हेप्ट, ठीक है। तो आगे प्लस करके यहाँ पर हेप्ट लगा दीजिए, हेप्ट लगा दिए, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं और इसके बाद हम प्राइमरी सफिक्स का यूज करते हैं। कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, इसके लिए एन यूज करेंगे, तो यहाँ हो जाएगा प्लस का एन, ठीक है। और देखिए यहाँ पे चौथा में यहाँ पे हमारा सेकेंडरी सफिक्स नहीं है जी, यहाँ पे सेकेंडरी सफिक्स नहीं है मेरे बच्चों, ये सेकेंडरी सफिक्स का यूज नहीं होगा बाबू मेरे। क्यों यूज नहीं होगा, क्योंकि हमारा बार बार कर रहे हैं कि इस तरह का कोई क्रियाशील हमारा क्या समूह नहीं है मेरे बच्चों, ठीक है। इसका मतलब इसका पूरा नाम जो होगा यही रह जाएगा, ठीक है। तो फटाफट जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे मेरे बच्चों, फटाफट जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे बाबू मेरे, ठीक है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे बाबू मेरे, ओके। चलिए that's great बाबू, मजा आ रहा है ना, पूरा नोमेनक्लेचर सीखना है तो हमारे साथ शुरू से अंत तक देखिए और घर पे जाके गर्दा उड़ा दीजिए एकदम, ठीक है। क्या गर्दा। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ अलग अलग तरह का कंपाउंड लेते हैं। देखिए यहाँ पे अब हमारा देखिए छोटा छोटा कंपाउंड है। देखिए यहाँ पे ये फंक्शनल ग्रुप है मेरे बच्चों, ये हमारा फंक्शनल ग्रुप है, ये हमारा फंक्शनल ग्रुप है। जब फंक्शनल ग्रुप है तो इसमें क्या होगा, सेकेंडरी परफिक्स यूज होगा। इसमें क्या यूज होगा, secondary prefix, sorry secondary suffix use होगा, ठीक है, सेकेंडरी सफिक्स यूज होगा। और क्या यूज होगा, तो हिंदी में ऑल और इंग्लिश में ऑल, ठीक है। तो चलिए नामकरण को देखते हैं। पहले ही पकड़ लिए कि फंक्शनल ग्रुप है। पहला हमारा क्या है, इसमें कोई ब्रांच नहीं है जी, इसमें कोई ब्रांच नहीं है, इसमें कोई क्या नहीं है, तो ब्रांच नहीं है। जब ब्रांच नहीं है सर, ठीक है, तो यहाँ पे प्राइमरी, प्राइमरी हमारा परफिक्स यूज नहीं होगा, प्राइमरी परफिक्स का प्रयोग नहीं करेंगे। तो चलिए ठीक है। दूसरा, इसमें सेकेंडरी परफिक्स भी नहीं लगेगा, इसमें सेकेंडरी परफिक्स भी नहीं लगेगा, सेकेंडरी परफिक्स भी नहीं लगेगा। क्यों? चूंकि इस तरह का कोई कंपाउंड नहीं है, अब तो आप लोग समझ गए होंगे। लेकिन रूट वर्ड लगेगा। काउंटिंग यहाँ शुरू करेंगे, एक दो तीन चार और पाँच, है ना। तो यहाँ पे तीसरा रूट वर्ड पांच कार्बन वाला क्या लिखते हैं, इंग्लिश में पेंट लिखते हैं, हिंदी में पेंट ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, पेंट। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट हमको क्या जानना है, कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो एन लगाएंगे, हिंदी में एन लिखेंगे, इंग्लिश में एन ई, तो यहाँ पेंट प्लस का एन हो जाएगा और प्लस देखिए यहाँ पे है ना सेकेंडरी सफिक्स का यूज होगा, और ये कौन फंक्शनल ग्रुप एल्कोहल के लिए ऑल लगाते हैं, तो प्लस का यहाँ पर ऑल लगाएंगे मेरे बच्चों, ठीक है। और पूरा नाम जो लिखेंगे ये हो जाएगा पेंटेनॉल। क्या नाम हो जाएगा इसका, पेंटेनॉल हो जाएगा मेरे बच्चों। क्लियर है? That's great बाबू, फटाफट नोट करेंगे, जरा जल्दी से नोट करते जाएंगे जी, फटाफट नोट करेंगे मेरे बच्चों। चलिए सेवनटीन नंबर यहाँ पे क्या है, इसको भी जरा देख लीजिए, है ना। इसमें देखिए फंक्शनल ग्रुप है जी, है ना। यहाँ ब्रांच भी है लेकिन ये फंक्शनल ग्रुप है, ब्रांच में फंक्शनल ग्रुप है, सिर्फ यहाँ पे पोजीशन देंगे इसका, काउंटिंग कीजिए एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। इसमें ब्रांच में फंक्शनल ग्रुप है, इसके लिए प्राइमरी परफिक्स यूज नहीं होगा, ठीक है, और सेकेंडरी परफिक्स यूज नहीं होगा, सिर्फ इसका पांच कार्बन वाला है, तो यहाँ पर पेंट लिखेंगे और कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो एन लिखेंगे, और यहाँ पे एल्कोहल है जी, ये एल्कोहल ग्रुप है मेरे बच्चों, कौन सा ग्रुप है, एल्कोहल ग्रुप है बाबू मेरे। तो एल्कोहल ग्रुप के लिए यहाँ पे टू का ऑल लगा देंगे जी, टू का ऑल लगा देंगे, है ना। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये पेंटेनॉल टू भी लिख सकते हैं, पेंटेनॉल इसको टू भी लिख सकते हैं, या फिर पेंटेन, या फिर लिख सकते हैं पेंटेन और टू का ऑल भी लिख सकते हैं मेरे बच्चों, ठीक है। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे मेरे बच्चों, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे जी, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे मेरे बच्चों। उम्मीद करते हैं आप लोग जहां बहुत थोड़ा बहुत क्या बहुत सीख गए होंगे कहाँ क्या यूज करेंगे। सिर्फ एक ही फंडा याद रखना है, प्राइमरी परफिक्स यानी प्राथमिक उपसर्ग, सेकेंडरी परफिक्स माने द्वितीयक उपसर्ग, और उसके बाद फिर क्या रूट वर्ड जिसे मूल नाम लिखा जाता है, कार्बन की संख्या को गिनते हैं, फिर प्राइमरी सफिक्स यानी प्राथमिक प्रत्यय और सेकेंडरी सफिक्स यानी कि द्वितीय प्रत्यय। इसका यही फॉर्मूला होता है, इसी पर पूरा नाम आ जाता है, ठीक है, ओके। चलिए अब कुछ और देखते हैं जरा। इस तरह का तो आप लोग सीख गए ना जी, इस तरह का सीख गए ना। चलिए मेरे बच्चों, ठीक है, एक देखते हैं प्रयास करके। देखिए यहाँ पे ये हमारा ब्रांच में है लेकिन ये फंक्शनल ग्रुप है जी, ये ब्रांच में है लेकिन ये फंक्शनल ग्रुप है मेरे बच्चों, इसलिए प्राइमरी परफिक्स है ना, पीएफ यूज नहीं होगा, प्राइमरी परफिक्स यूज नहीं होगा। यहाँ पे सेकेंडरी परफिक्स है ना, परफिक्स यूज नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे काउंटिंग कर लीजिए, एक दो का तीन, तो तीन कार्बन वाला क्या होता है, तो प्रोप होता है मेरे बच्चों। कार्बन कार्बन के में सिंगल बॉन्ड है तो यहाँ पे एन लगेगा। और देखिए तीनों पोजीशन पर है, वन टू और यहाँ पे थ्री, इसके लिए ट्राई लगेगा और ये ट्राई ऑल हो जाएगा मेरे बच्चों। क्या हो जाएगा, ट्राई ऑल हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, है ना। यानी इसका पूरा नाम यदि लिखिएगा यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्रोपेन, है ना, और ये हो जाएगा वन टू का थ्री, और यहाँ पर हो जाएगा ये ट्राई, और सीधे ये हो जाएगा ऑल मेरे बच्चों। इस तरह का भी नामकरण करने के लिए ये ट्वेल्थ क्लास में आता है मेरे बच्चों, ठीक है। चलिए फटाफट नोट करते जाएंगे जी, जल्दी से नोट करते जाएंगे मेरे बच्चों। इसका भी कर सकते हैं, एक दो तीन और ये चार, है ना। तो चार कार्बन वाला क्या हो जाएगा, ब्यूट, और प्लस का क्या लगाएंगे, एन। और देखिए पोजीशन एक और चार है, तो एक और चार पे डाई है जी, डाई नाइट्राइल यूज करते हैं, इसके लिए नाइट्राइल यूज करते हैं, नाइट्राइल यूज करते हैं मेरे बच्चों। इस प्रकार से इसका नामकरण कर सकते हैं, ठीक है। जल्दी से नोट कर लेंगे मेरे बच्चों, क्लियर है ना जी। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं बबुआ जरा, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे दोनों तरफ फंक्शनल ग्रुप है जी, इधर भी फंक्शनल ग्रुप है और इधर भी फंक्शनल ग्रुप है, है ना। तो काउंटिंग किधर से करेंगे, इसकी ज्यादा प्राथमिकता है, काउंटिंग यहाँ से करेंगे, एक दो तीन चार, और इसका भी कार्बन गिन लेंगे जी पांच, ठीक है। तो यहाँ पे पांच कार्बन के लिए क्या हो जाएगा, पेंट। कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो एन। देखिए यहाँ पर एक चीज और समझ में आना होगा, पहले इसको देख लीजिए, एक दो, यहाँ पे इस प्रकार से, ठीक है। अब जरा देखिए काउंटिंग यहां से करेंगे, एक दो तीन और ये चार, अच्छा दो दो चार था ना, कोई बात नहीं। देखिए यहाँ पर ये भी फंक्शनल ग्रुप है और ये भी फंक्शनल ग्रुप है मेरे बच्चों, ये भी हमारा फंक्शनल ग्रुप है, लेकिन इसमें जो है मेन हमारा क्या है, ये हमारा बताए थे ना कि सेकेंडरी सफिक्स इसके नाम पर जाएगा, सेकेंडरी सफिक्स जो होगा ना इसका नाम पर जाएगा, चूंकि इसकी प्राथमिकता ज़्यादा होती है एल्डिहाइड ग्रुप से, है ना। तो यहाँ पर चार वाला ना है जी, देखिए ये ब्रांच में आ जाएगा, ये कहाँ पे आ जाएगा, ब्रांच में आ जाएगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पर चौथे नंबर कार्बन पर है ना, तो फोर, उसको फॉर्माइल बोलते हैं, क्या बोलते हैं, फॉर्माइल बोलते हैं, इसके लिए यूज किया जाता है। और इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो चार कार्बन वाला ब्यूट होता है और प्लस का यहाँ पर एन लगाएंगे और इसके लिए क्या यूज करेंगे, ओइक, क्या यूज करेंगे, ओइक, ये प्लस का ओइक हो जाएगा मेरे बच्चों। और एसिड है तो लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, फटाफट नोट करते चल जाइएगा, ओके।
That's great बाबू। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और सिंपल कंपाउंड को देखते हैं। देखिए एलिसाइक्लिक कंपाउंड है बच्चों, देखिए यहाँ भी काउंटिंग किधर से भी कर सकते हैं, एक दो और तीन, है ना। तो यहाँ पर तीन, ये देखिए इसमें क्या है ना, प्राइमरी परफिक्स नहीं यूज होगा चूंकि ये हमारा ब्रांच है ही नहीं, है ना, तो ब्रांच नहीं है, यहाँ पर सेकेंडरी परफिक्स हो जाएगा, यहाँ पर सेकेंडरी परफिक्स यूज होगा जी, सेकेंडरी परफिक्स यूज हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों अब यहाँ पे, ठीक है। और सेकेंडरी परफिक्स क्या यूज करते हैं, तो साइक्लो, क्या यूज करेंगे यहाँ पे, साइक्लो हिंदी में, और इंग्लिश में करेंगे तो यहाँ पे साइक्लो, ठीक है। तो इसका नाम क्या लिखेंगे मेरे बच्चों, फटाफट बताएंगे इसका नाम क्या हो जाएगा। हिंदी में लिखेंगे तो ये हो जाएगा साइक्लो, हिंदी में लिखेंगे तो ये हो जाएगा साइक्लो, ठीक है। और तीन कार्बन वाला है तो यहाँ पर लिखेंगे प्रोप, और सिंगल बॉन्ड है तो एन लगा देंगे, ये साइक्लोप्रोपेन हो जाएगा जी। क्या हो जाएगा यहाँ पे, साइक्लोप्रोपेन हो जाएगा बाबू मेरे, ये क्या हो जाएगा, साइक्लोप्रोपेन हो जाएगा बाबू, ठीक है। चलिए अब इसमें देखते हैं, इसमें भी कोई ब्रांच नहीं है, लेकिन ये इस तरह का सेकेंड सेकेंडरी परफिक्स यूज हो जाएगा यहाँ पे। आ, इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, साइक्लो, ठीक है। और यहाँ पे चार कार्बन है जी, एक दो तीन और चार, चार के लिए ब्यूट लिखते हैं और प्लस का यहाँ पर एन लगा देंगे, इसका पूरा नाम हो जाएगा साइक्लोब्यूटेन। क्या हो जाएगा यहाँ पे, साइक्लोब्यूटेन हो जाएगा बाबू, क्या हो जाएगा, साइक्लोब्यूटेन हो जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है। आप इस तरह से नामकरण देखिए, अब यहाँ पे ब्रांच आ गया, ब्रांच आ गया तो आप लोग इतना बताने के बाद ये समझ में होंगे यहाँ पर इसके लिए क्या यूज हो जाएगा, मेथाइल, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, साइक्लो, तीन कार्बन वाला है तो ये डायरेक्ट लिख देते हैं प्रोपेन, ठीक है। तो बच्चों आज का क्लास यहीं रखते हैं, उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक की कहानी पूरी समझ में आ गई होगी। नोमेनक्लेचर कभी खत्म नहीं होने वाला है मेरे बच्चों, यदि चार घंटा ही पढ़ाऊंगा ना, पाँच घंटे ही पढ़ाऊंगा ना लगातार, वो खत्म नहीं होगा, लेकिन बेसिक फंडा को जरूर समझ गए होंगे, ठीक है। तो ओके बच्चों, हमारा क्लास अच्छा लगा हो जरूर हमारे क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। That's great बाबू, मिलते हैं नए जोश उमंग के साथ नए क्लास में।